अच्छा मेरा कलम है, अधिकार तो हमारा, हम अधिकार कर रहे हैं का मतलब क्या है कि सीधे एक हटी गोड़ा में पैर में आया, एक हटी घुटना में चढ़ लो, पेटा में चढ़ लो, ऊपर गलो, छतिया में गलो, छतिया सीधे सीधे मुँह में, काना में, इस तरह अधिकार करते हैं हम उसको। तो इसका मतलब ये होता है। लव में भी तो आईएनजी प्रयोग नहीं करते और ये ना यहाँ वर्ब लेगा लेकिन इसके पहले वाला सब्जेक्ट के अनुसार लेता है, मतलब यहाँ सब्जेक्ट सिंगुलर तो हो के बाद प्लूरल, लेकिन ये जस्ट अपोजिट है कि इसके बाद वाला नॉर के बाद सब्जेक्ट क्या है उसके अनुसार वर्ब लेगा। अभी हम पढ़ेंगे सेंटेंस इंप्रूवमेंट। ये जो सेंटेंस इंप्रूवमेंट है वो 2023 में अभी जो पूछा गया है वो है टारगेट 2024, चाहे वो 2024 का एमटीएस हो, सीएचएसएल हो या सीजीएल हो, ठीक, तो उसमें पढ़ेंगे, ठीक है। तो अगर आपको लगता है कि बेनिफिशियल है हमारे लिए, हम ये देखेंगे ना कि कौन सा ऑप्शन नहीं है उस पर ज़्यादा जोर डालेंगे कि क्यों नहीं है, और जो है उसको तो देखना ही है। अगर आपको लगता है कि ये अच्छा लग रहा है तो आप हमारे साथ कंटिन्यू रहें। बढ़ते आगे। The family is neither interested in selling the house, मतलब द फैमिली. अब यहाँ द से अगर स्टार्ट हुआ द फैमिली, तो द हमारा आता है डिटर्मिनर, और डिटर्मिनर के बाद एक वर्ड है तो ये हमारा है नाउन। अगर दो वर्ड होता ना तो पहला वाला को एडजेक्टिव करते, दूसरा वाला को नाउन करते। अगर तीन वर्ड होता तो पहला वाला को एडवर्ब करते, दूसरे वाले को एडजेक्टिव करते, तीसरे वाले को नाउन करते। अगर चार वर्ड होता तो चौथा को भीतर भेज देते, मतलब चौथा का काउंट नहीं करते हैं। तो यहाँ द डिटर्मिनर है और उसके बाद एक वर्ड है, इसका मतलब ये नाउन है। और ऐसे भी डिटर्मिनर के बाद नाउन ही आता है, ऐसा नहीं कि खाली ए एन the he determiner है, सच के बाद भी नाउन आता है तो वो भी हमारा डिटर्मिनर है। वो हर चीज डिटर्मिनर है जिसके बाद नाउन का प्रयोग करते हैं। द फैमिली इज, अब यहाँ फैमिली क्या है तो फैमिली सिंगुलर को बताता है, जैसे ये क्या है कलेक्टिव नाउन है ना, और कलेक्टिव नाउन हमें तो सिंगुलर लेता है। जैसे टीम कलेक्टिव नाउन है, जूरी कलेक्टिव नाउन है, टीम कलेक्टिव नाउन है, तो कलेक्टिव नाउन हमेशा सिंगुलर लेता है। तो हम लोग जानते हैं कि जब हम वर्ब हमारा सिंगुलर हो तो हमारा, सॉरी, जब सब्जेक्ट हमारा सिंगुलर हो तो वर्ब भी हमारा क्या होना चाहिए, सिंगुलर होना चाहिए। जब सब्जेक्ट सिंगुलर हो तो वर्ब भी क्या होना चाहिए, सिंगुलर होना चाहिए। तो हमारा सब्जेक्ट सिंगुलर है और वर्ब भी हमारा क्या है, सिंगुलर है। क्योंकि यहाँ कलेक्टिव नाउन ही सिंगुलर है तो ये सिंगुलर का प्रयोग है। चल आगे देख लेते हैं कि चल यहाँ सीख रहे हैं, ग्रामर सीख रहे हैं। अब नाइदर अगर आया तो दिमाग में फट से दिमाग में दौड़ जाना चाहिए कि नाइदर, आइदर, नॉट ओनली, ये सभी का रिलेशन वर्ड होता है। नाइदर का होता है नॉर, आइदर का होता है और, और नॉट ओनली का होता है बट अल्सो। बट अल्सो थोड़ा सा खराब लिखा रहा है, नीचे लिख रहे हैं इसलिए। तो ये ग्रुप होता है नाइदर नॉर, आइदर और, नॉट ओनली बट अल्सो। जब ये सभी चीज का प्रयोग होता है ना, थोड़ा सा ध्यान देने वाली बात क्या है कि नॉर के बाद जो सब्जेक्ट हमको लिखे उसके बाद जो वर्ब लगाएंगे तो यहां वाले यानी कि नाइदर नॉर, तो इस नॉर के बाद जो सब्जेक्ट प्रयोग हुआ उसके अनुसार हम यहां वर्ब प्रयोग करेंगे। अगर नॉर के बाद मेरा प्लूरल वर्ब है, सब्जेक्ट है, तो वर्ब प्लूरल होगा। अगर नॉर के बाद सब्जेक्ट सिंगुलर है तो हमारा वर्ब सिंगुलर होगा। उसी तरह से ये भी चलेगा, और का भी चलेगा और बट अल्सो का चलेगा। लेकिन कुछ कुछ ऐसा होता है ना जो उसके पहले वाले, जिसे अगर हम रिलेटिव प्रोनाउन को देखें, who which that, who हो का स्पेलिंग लिखो हो, विच, दैट। ये क्या करता है, ये रिलेटिव प्रोनाउन और ये ना यहाँ वर्ब लेगा, लेकिन इसके पहले वाला सब्जेक्ट के अनुसार लेता है। मतलब यहाँ सब्जेक्ट सिंगुलर तो हो के बाद प्लूरल, लेकिन ये जस्ट अपोजिट है कि इसके बाद वाला नॉर के बाद सब्जेक्ट क्या है उसके अनुसार वर्ब लगेगा। तो यहाँ देखेंगे नाइदर, और नाइदर के साथ हमको प्रयोग करना है नॉर का, और जब नाइदर का नॉर प्रयोग करना है तो neither interested in selling the house. अब द फिर से डिटर्मिनर है हमारा, और ये क्या है, हाउस नाउन। अब ये इन क्या है, प्रीपोजिशन। अब हम जानते हैं कि कोई भी प्रीपोजिशन के बाद अगर हम वर्ब का प्रयोग करते हैं तो वो क्या होता है, वो हमेशा वर्ब का चौथा फॉर्म में होता है। क्या होता है, वर्ब का चौथा फॉर्म होता है, क्योंकि प्रीपोजिशन के बाद हमेशा वर्ब का फोर्थ फॉर्म आता है। जैसे कोई भी प्रीपोजिशन लिखे हैं तो उसके बाद क्या आता है, वर्ब का फोर्थ फॉर्म आता है। तो यहाँ लिखा है इन, और इन हमारा क्या है, प्रीपोजिशन है, और प्रीपोजिशन है इसलिए यहाँ पर सेलिंग है। उसके बाद नाइदर के साथ अभी हम लिखे थे, नाइदर के साथ क्या था, नॉर था। नाइदर के साथ क्या था, नॉर था। और जब आगे बढ़े थे नाइदर के रिलेशन तो नॉर के साथ है, तो फिर ये आइदर के साथ है ना और, तो ये तो गलत हो गया, ये तो गलत हो गया ना, क्योंकि नाइदर के साथ हमको तो नॉर देना है। अब जब नॉर देना है तो ये गलत हो गया, और जब ये गलत हो गया तो अब ढूंढते हैं कि नॉर किसमें है, तो नाइदर के साथ होना चाहिए नॉर, तो नाइदर के साथ नॉर, चलो नॉट ओनली सबसे पहले काटेंगे हम, क्योंकि नॉट ओनली कब होता है, सॉरी बट अल्सो कब होता है, नॉट ओनली के साथ बट अल्सो होता है। तो यहाँ तो नॉट ओनली नहीं है, यहाँ तो नॉट ओनली नहीं है, नॉट ओनली होता तो बट अल्सो करते, तो ये गलत हो गया। और नाइदर है तो नॉर वाला एक बार देख लेंगे इसको सही होगा कि नहीं। नाइदर के साथ नॉट नहीं लगता है, ये नहीं लगता है, तो हमारा आंसर हो गया सी नंबर, नॉर रीबिल्डिंग। समझ में आ गया होगा पहला क्वेश्चन बहुत अच्छे तरीके से कि क्यों प्रयोग हुआ है। ऐसा नहीं कि हम अपने से क्वेश्चन बनाए, सब प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है। माय फ्रेंड, अब ये फ्रेंड लिखा हुआ है, माय फ्रेंड। अब माय फ्रेंड है, दोस्त है, अब फ्रेंड्स अगर होता, माय फ्रेंड ही तो है, और जब माय फ्रेंड है इसका मतलब सब्जेक्ट क्या है हमारा, सिंगुलर। सब्जेक्ट क्या है, सिंगुलर है, और जब सब्जेक्ट सिंगुलर है तो हमको वर्ब क्या चाहिए, सिंगुलर। और वर्ब सिंगुलर कब होता है, जब उसमें एस लगता है। याद रखते हैं, A for apple, B for ball, S for singular, S for singular. लेकिन कब, जब वर्ब का प्रयोग करेंगे। जिसे हम वर्ब का प्रयोग करते हैं, जैसे जिसके जिसके अंत में एस होगा वो हमारा सिंगुलर होगा। इज हमारा सिंगुलर है, वाज हमारा सिंगुलर है, हैज हमारा सिंगुलर है, इट्स हमारा सिंगुलर है, रन्स हमारा सिंगुलर है। मतलब जिसके जिसके अंत में एस है वो वर्ब हमारा सिंगुलर है। ठीक, तो यहाँ सब्जेक्ट सिंगुलर है, फ्रेंड, अगर फ्रेंड्स होता तब तो प्लूरल होता, तो सब्जेक्ट सिंगुलर है तो वर्ब भी हमारा क्या होगा, सिंगुलर। और वर्ब सिंगुलर कब होता है, जब उसके अंत में हमको एस चाहिए। तो यहाँ लिखा है माय फ्रेंड, अब लिखा है इज, तो अरे सही है, माय फ्रेंड है, सिंगुलर है, एस लगल है, ये भी सही है क्योंकि ये सिंगुलर है, माय फ्रेंड इज हो सकता है। लेकिन अगर देखें ओइंग तो ये थोड़ा सा मिस्टेक है। क्या मिस्टेक है कि कुछ कुछ ऐसा वर्ड है जिसमें हम आईएनजी का प्रयोग करते ही नहीं है, जैसे सीम, प्रतीत होना, सीमिंग नहीं करते, ऑन, ऑनिंग, अधिकार करना नहीं करते।
उसके बाद और बहुत सारा ऐसा वर्ड है जिसमें हम जिसे लुक लुकिंग नहीं करते, है ना, टेस्टिंग नहीं करते। तो एक थोड़ा सा अगर समझते हैं कि बहुत सारा ऐसा चीज होता है जिसमें हम आईएनजी का प्रयोग नहीं करते हैं, जिसमें आईएनजी का प्रयोग नहीं किया जाता है, तो ये ऑनिंग नहीं होगा। जिसे हम लोग बोलते हैं ना कि I belong, belongs, I belong, belong में बिलोंगिंग कभी नहीं होता है आईएनजी का प्रयोग। तो कुछ कुछ ऐसा वर्ड है जिसमें बिलोंग हो गया, लुक हो गया, टेस्ट हो गया, ये सब वर्ड में लुक हो गया, ये सब वर्ड में कभी भी आईएनजी का प्रयोग हम नहीं करते हैं। और जब नहीं करते तो ये आईएनजी का प्रयोग नहीं करते तो ये फिर गलत हो गया, क्योंकि इसका मतलब ऑन अधिकार करना, अधिकार, अच्छा मेरा कलम है, अधिकार तो हमारा, हम अधिकार कर रहे हैं का मतलब क्या है कि सीधे एक हटी गोड़ा में पैर में आया, एक हटी घुटना में चढ़ लो, पेटा में चढ़ लो, ऊपर गलो, छतिया में गलो, छतिया सीधे सीधे मुंहा में, काना में, इस तरह अधिकार करते हैं हम उसको। तो इसका मतलब ये होता है। लव में भी तो आईएनजी प्रयोग नहीं करते, लविंग कभी बोलते हैं नहीं, वो लविंग दूसरा सेंस देने लगता है। तो इसका मतलब ये गलत हो गया। और जब ये गलत है तो नो इंप्रूवमेंट तो होगा ही नहीं, क्योंकि हमको तो सुधारना पड़ेगा क्योंकि ये गलत है। अब यहां my friend हमारा है सिंगुलर, तो हमको वर्ब कैसा चाहिए? वर्ब हमारा चाहिए सिंगुलर, और सिंगुलर वर्ब क्या होता है जब उसके अंत में क्या होता है, एस होता है। लेकिन अगर एस होता है अंत में तभी तो my friend singular है, वर्ब भी सिंगुलर चाहिए। यहां एस है ही नहीं पहला में, और जब एस पहला में नहीं है तो ये तो प्लूरल हो गया, तो, तो गलत हो गया। उसके बाद हम अभी बताएं कि ऑनिंग होता नहीं है, आईएनजी लगता नहीं है इसमें, तो ये भी गलत, is owning. मेरे पास एक ही ऑप्शन बचा, वह B number, owns an expensive cell phone, owns an expensive cell phone. आगे उसके बाद है the players distributed the reward. जो प्लेयर्स है वो डिस्ट्रीब्यूट किया है, बांटा है रिवार्ड को। अब यहां प्लेयर्स क्या है, प्लूरल, लेकिन हम यहां सिंगुलर प्लूरल नहीं देखेंगे इसलिए क्योंकि ये वर्ब का दूसरा फॉर्म लगा हुआ है, वर्ब का दूसरा फॉर्म है डिस्ट्रीब्यूटेड, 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 दोनों डिस्ट्रीब्यूटेड होता है। और जब किसी का वर्ब अगर डिस्ट्रीब्यूटेड डिस्ट्रीब्यूटेड दो बार ऐसा ही आएगा तो इसको रेगुलर वर्ब कहते हैं, ठीक है। तो ये वर्ब टू भी यही होता है, वर्ब, वर्ब दूसरा भी यही है, वर्ब तीसरा भी यही है। लेकिन समझने वाली बात है कि आप वर्ब टू ही क्यों बोल रहे हैं, आप इसको वर्ब थ्री क्यों नहीं बोल रहे? तो दो वर्ड होता है, एक होता है वर्ब का चौथा फॉर्म, एक होता है वर्ब का तीसरा फॉर्म। ये दोनों का दोनों इंग्लिश में नामर्द है, दोनों को दोनों नामर्द वर्ब है, क्योंकि जिंदगी में अकेले कभी आता नहीं है। क्यों नहीं? ये दोनों के पहले सबसे पहले हमको लिंकिंग वर्ब देना जरूरी है, और नहीं तो फिर ये आएगा ही नहीं, ये गलत हो जाएगा। अगर हम इस is owning को अगर हम आईएनजी मिटा दें तब भी ये गलत है, क्योंकि ये लिंकिंग वर्ब है, लिंकिंग वर्ब को आईएनजी चाहिए तभी तो, इसीलिए यहाँ आईएनजी, ऐसे भी तो आईएनजी गलत था। तो ये भरपूर, ये बिना लिंकिंग वर्ब का आएगा नहीं। तो वर्ब थ्री किसके साथ आएगा? एच के साथ। अरे एच में कौन कौन है? तो हैव है आपका, हैज है और हैड है। ये तीन चीज है जो लिंकिंग वर्ब के साथ आता है। गेट भी हो जाता है, गेट भी हो जाता है, लेकिन याद रखिए लिंकिंग वर्ब का काम करे तब मेन वर्ब का नहीं। और verb four is, am, are, was, were, been, being, कुछ भी है, है तो आएगा। मतलब कुल मिला के वर्ब फोर और वर्ब थ्री बिना के लिए आता नहीं है, नामर्दों का वर्ब है ये, ठीक है। तो इसलिए वर्ब का दूसरा फॉर्म इसको बोले, क्योंकि थ्री है तो उसके पहले लिंकिंग वर्ब चाहिए, है नहीं। चल वर्ब का दूसरा फॉर्म है। द प्लेयर्स डिस्ट्रीब्यूटेड बांट दिया है, द डिटर्मिनर है, रिवार्ड को बांटा है, रिवार्ड को बांट दिया है बिटवीन देमसेल्व्स, बिटवीन देमसेल्व्स। थोड़ा सा अगर हम बिटवीन का कहानी समझे, सबसे पहले अगर बिटवीन लगा है तो उसके साथ कंजक्शन अगर आना होता तो एंड आता, लेकिन एक होता है बिटवीन, एक होता है अमंग, एक होता है बिटवीन, एक होता है अमंग। बिटवीन लगता है दो में और दो, और अमंग लगता है दो से ज्यादा में, दो से प्लस में। जब दो का बात हो तब बिटवीन, और अमंग का बात हो तो टू प्लस। ऐसे नहीं याद होता ना, तो क्रिकेट तो सब देखते हैं, तभी तो बोलता है कमेंटेटरी में रनिंग बिटवीन द विकेट बोलता है। रनिंग बिटवीन द विकेट मतलब एक, एक पट्टी ई पट्टी विकेट है और एक बार ऊ पट्टी विकेट है, तब रनिंग बिटवीन द विकेट। अब ऐसा नहीं कि छह गो विकेट है, नहीं, विकेट तो जैसे विकेट अगर गिरा, मान ले कोई बॉलर बॉल फेंकता है तो तीनों विकेट अगर गिर जाता है, चाहे दो को गिरता है तो क्या बोलता है, तीन विकेट ले लिया, विकेट तो एक ही जाता है ना, तो एक विकेट में गिनते हैं, तभी बोलता है रनिंग बिटवीन द विकेट, एक ही पट्टीला एक ही पट्टीला, ऐसा। तो यहां पर क्या है, बिटवीन दो में लगता है, अमंग दो, दो से ज्यादा में लगता है, लेकिन यहां तो देमसेल्व्स लिखा है। देमसेल्व्स क्या है, बहुत सारा प्लेयर है, क्योंकि यह प्लेयर्स है, बहुत सारा प्लेयर में बांटा गया। जब बहुत सारे में बांटा गया तो ये तो कट गया, बिटवीन नहीं होना चाहिए क्योंकि दो ही में होना चाहिए। अगर दो आदमी रहता दो, तब यहाँ क्या होगा, अमंग होना चाहिए, और जब अमंग होना चाहिए तो बिटवीन देम, ये भी गलत हो गया। और ये जब खुद गलत था तो नो इंप्रूवमेंट तो है नहीं, चल कोई बात नहीं। उसके बाद बचा ये बिटवीन, ए खत्म सी खत्म, अमंगस्ट कर सकते थे, लेकिन यहां लिखा है देयर सेल्फ, और देयर सेल्फ कोई वर्ड होता नहीं है, देमसेल्व्स होता है लेकिन देयर सेल्फ नहीं होता, तो ये भी कट गया। तो हमारे पास बचा अमंग देमसेल्व्स, अमंग देमसेल्व्स। आगे हार्डली आया, आया, hardly, scarcely, rarely, barely, seldom, ये सब सब नेगेटिव वर्ड है। हम बोले हार्डली, स्कैर्सली, ये दोनों का दोनों क्या है ना, ये दोनों का दोनों नेगेटिव वर्ड है, न के बराबर। और भी है, हार्डली है, स्कार्सली है, सेल्डम है, रेयरली है, बेयरली है, ये सब का सब नेगेटिव वर्ड है। ये खुद नहीं का मीनिंग देता है, हार्डली मतलब न के बराबर, और ये जब खुद नेगेटिव का मीनिंग देता है तो इसके साथ कभी भी नॉट का प्रयोग नहीं होगा, कभी भी नॉट का प्रयोग नहीं होगा, क्योंकि हार्डली नेगेटिव वर्ड देता है, स्कार्सली नेगेटिव वर्ड देता है, रेयरली नेगेटिव वर्ड देता है, बेयरली नेगेटिव वर्ड देता है, सेल्डम नेगेटिव वर्ड है, और जब सब नेगेटिव है इसके साथ नेगेटिव होगा नहीं। और जब ये वर्ड आ जाए कोई सेंटेंस में तो स्कार्सली हो, हार्डली हो, इसके साथ जो लगता है ना आगे कंजक्शन हम व्हेन का प्रयोग करते हैं। आगे क्या प्रयोग करते हैं, व्हेन। जैसे नो सुनर के साथ क्या प्रयोग करते थे, देन, उसी तरह हार्डली स्कार्सली के साथ क्या प्रयोग करेंगे, व्हेन। लेकिन जब भी ये वर्ड आता है ना तो ये अपने साथ इन्वर्जन लेता है।
अच्छा, इन्वर्जन का मतलब क्या होता है समझते हैं थोड़ा सा। कोई भी अगर सेंटेंस हम लिखते हैं तो पहले लिखते हैं सब्जेक्ट, उसके बाद लिखते हैं वर्ब। पहले लिखते हैं सब्जेक्ट, उसके बाद लिखते हैं वर्ब। जैसे ही इट्स, वो खाता है, ही इट्स, ही इट्स, वो खाता है। लेकिन ये सब्जेक्ट है और वर्ब है, और इन्वर्जन का मतलब क्या था, उल्टा। उल्टा है इसका मतलब वर्ब पहले आना चाहिए फिर सब्जेक्ट बाद में आना चाहिए, तभी तो इन्वर्जन हुआ। तो सब्जेक्ट और वर्ब कैसे आएगा, आप कैसे लिख दिया, तो ऐसे कर देते हैं ना, does he eats, does he eat, क्या वो खाता है, ऐसे कर देते हैं, does he eat, does he eat, ऐसे कर देते हैं। अब ये मत समझिए, देख लो थोड़ा सा नीचे आ रहा नहीं, चलिए तो यह डज ही ईट और यह ही ईट्स, यहां लिख रहे हैं डज ही ईट। थोड़ा सा अगर आप थोड़ा सा अगर गौर कर रहे हैं तो आप सोच रहे होंगे कि साला ही के साथ एस लगा वाला है इट्स, फिर ही के साथ यहाँ इट कैसे कर दिया, यहाँ तो इट्स क्यों नहीं किया। तो आप याद रखिएगा डू, डज और डिड, ये सब के साथ वर्ब का पहला फॉर्म आता है। सबके साथ क्या आता है, वर्ब का पहला फॉर्म होता है। थोड़ा हो रहा होगा इधर उधर किचिर पिचिर, लेकिन बॉडी है नहीं है कुछ साधन, इसीलिए तो डू डज डिड के साथ हमेशा वर्ब का पहला फॉर्म आता है, इसलिए हम वर्ब का पहला फॉर्म ही लिखें। तो यहाँ क्या है, पहले वर्ब आया उसके बाद सब्जेक्ट आया, तो ये हमारा इन्वर्जन। कहने का मतलब कि जब भी हार्डली स्कैर्सली का प्रयोग आता है तो सब्जेक्ट और वर्ब होता है, लेकिन जब हार्डली स्कैर्सली आ जाए तो अब हम वर्ब और सब्जेक्ट करेंगे, इन्वर्जन का प्रयोग करेंगे। तो आगे बढ़ते हैं, हम सब रूल बता चुके हैं हार्डली और स्कैर्सली का, अब यहां आप मार सकते हैं आंसर। हार्डली आया, अब हार्डली के बाद हमको क्या चाहिए, इन्वर्जन, और इन्वर्जन का मतलब वर्ब पहले चाहिए, सब्जेक्ट बाद में चाहिए। तो ये सब्जेक्ट यहां लिखा है और वर्ब यहां लिखा है, जो कि गलत लिखा है, क्योंकि हार्डली स्कैर्सली में पहले हमको वर्ब चाहिए, सब्जेक्ट बाद में चाहिए, इन्वर्जन लेता है, तो ये गलत हो गया। अब जब ये गलत है तो नो इंप्रूवमेंट को, अरे कहां पहुंचे, यही होता कहीं, चल नो इंप्रूवमेंट नहीं है। और जब नहीं है तो सबसे पहले बी नंबर काटेंगे, क्योंकि ये भी सब्जेक्ट है, उसके बाद वर्ब है, और सब्जेक्ट वर्ब नहीं चाहिए हमको, वर्ब और सब्जेक्ट चाहिए, इन्वर्जन चाहिए, वो गलत हो गया। ये भी गलत हो जाएगा, विल बी बोर्डेड, क्योंकि हमको यहाँ क्या चाहिए, हार्डली विल बी बोर्डेड होगा नहीं, क्योंकि हार्डली स्कार्सली ये सब क्या है, ये इन्वर्जन लेता है। आगे देखते हैं, अगर लिखा है is we boarded, is we boarded, अब हार्डली इज वी बोर्डेड, यहाँ लिखा है the train when it started, अब व्हेन इट स्टार्टेड सेंटेंस किसमें है, पास्ट में, तो ये तो गलत हो गया, प्रेजेंट का हो गया ना। तो हमारे पास एक ही बचा कि हार्डली है, उसके बाद हमको वर्ब चाहिए, वर्ब के बाद सब्जेक्ट चाहिए, और एच के साथ हमेशा वर्ब थ्री लगता है, तो ब्रॉडेड दिया हुआ है, बोर्डेड दिया हुआ है, तो हमारा आंसर हो जाएगा डी नंबर। ठीक, और विल बी ब्रॉडेड इसलिए नहीं कि, कि कोई पैसिव का बात तो है ही नहीं क्वेश्चन में। अगर मॉडल के बाद पहला वर्ब का पहला फॉर्म आता है, लेकिन अगर मॉडल के बाद बी आया तो उसके बाद तो वर्ब का तीसरा फॉर्म आता है, लेकिन यहां तो पैसिव का बात ही नहीं है। आगे बढ़ते हैं, green house gases trapped beside, trapped besides, beside का मतलब के बगल में। एक होता है <clears throat> एक होता है बिसाइड, एक होता है बिसाइड्स। इसका मतलब होता है के बगल में और इसका मतलब होता है के अलावे, के अलावे। अभी याद हो जाएगा, बगल में। अच्छा एक बात, हम बिसाइड का मतलब लिखे हैं बगल में और ये बिसाइड्स का मतलब लिखे के अलावे। इस बिसाइड के स्पेलिंग में इसके अलावे इसमें क्या लगा है, खाली एस। इस बिसाइड को अगर लिख दें तो उसके इसके अलावे और क्या लगाएँ, एस। तो जिसमें के अलावे एस लगाएँ तो इसका मतलब के अलावे, और जो बच गया वह बगल में। तो वहाँ लिखा हुआ है कि green house gases trapped beside, मतलब ट्रैप्ड का मतलब होता है पूरा घेर लिया है, है ना। बिसाइड बाहर में, बिसाइड बगल में, earth atmosphere causes global warming. Global warming क्या क्या है, पूरा ग्रीन हाउस गैसेस को घेर लिया, बाहर बगल में घेर लिया है कि पृथ्वी के अंदर घेरेगा, कि पृथ्वी के बाहर घेरेगा, कि पृथ्वी के बगल में घेरेगा, कि पृथ्वी के परे। अरे जब भी घेरेगा पृथ्वी के अंदर ही तो घेरेगा ग्लोबल वार्मिंग। और पृथ्वी के अंदर अगर घेरेगा तो आउटसाइड खत्म हो गया, पृथ्वी को बाहर कहाँ से घेरेगा। और जब वो बिसाइड पृथ्वी के बगल में कहाँ से घेरेगा, घर के बगल में घेरेगा नहीं। तो ट्रैप बियॉन्ड मतलब होता है के परे, पृथ्वी के परे, ये भी गलत हो गया। तो ट्रैप्ड इनसाइड यानी पृथ्वी के अंदर जो भी ग्रीन हाउस है वो उसे ले लिया है पूरा अपना चपेट में। आगे, during the wedding ceremony, wedding ceremony जानते हो, शादी ब्याह, द ब्राइड सीम्ड, जो ब्राइड है, हम बोले सीम के साथ I N G नहीं लगता, यहाँ सीम्ड है, ब्राइड सीम्ड लगा even quieter and more diffident than usual. यहाँ थोड़ा सा क्या मिला, ये थोड़ा सा सिनोनिम अपने आप को छांटने बोलता है। कभी कभी ना सेंटेंस इंप्रूवमेंट घुरा देता है आदमी को, कभी कभी सिनोनिम छांटने दे देगा कि जो लिखा है उसी का वर्ड ढूंढ के। तो डिफिडेंट का मतलब होता है संदेह करने वाला, संकोची करने वाला, संकोची, संदेह, हेजिटेट होना, हिचकिचा करके कहना वैसे। तो जो दूल्हा था शादी ब्याह में वो थोड़ा सा संकोची दिख रहा था, है ना, चुपचाप नजर आ रहा था वो, क्वाइटर एंड मोर डिफिडेंट। अभी क्या है ना, एंड जो है ना बड़ा मस्त आदमी है, एंड दोनों साइड बराबर करके रखता है दो चीजों को। अगर इधर सुपरलेटिव डिग्री है तो इन्हें सुपरलेटिव होना चाहिए, अगर इधर वर्ब वन है तो उधर वर्ब वन होना चाहिए, अगर वर्ब टू है तो इधर वर्ब टू होना चाहिए, अगर इधर कंपैरेटिव है तो उधर कंपैरेटिव होना चाहिए। एंड के पहले क्या है, क्वाइटर, तो एंड के बाद क्या है, मोर। तो ये भी कंपैरेटिव, ये भी कंपैरेटिव था, मतलब इतना संकोच था कि वो एकदम संकोची जैसा कर रहा था। संकोच होना तो शोइंग लैक ऑफ इंटरेस्ट, रुचि नहीं दिखा रहा था, नहीं हमको डिफिडेंट का मीनिंग, संकोच का मीनिंग चाहिए, मतलब कुल मिलाकर संकोच यानी संदेह। संकोच कैसे होता है आदमी को, अब दूल्हा है तो शर्माएगा, संकोच ही करेगा ना। आगे बोल्ड इन अदर्स कंपनी है, बोल्ड कौन सी मजबूत, गिविंग अ फॉल्स और इन मिसलीडिंग इंप्रेशन, तो यहाँ होगा shy due to lack of confidence. तो डिफिडेंट मतलब संकोच होना, आत्मविश्वास की कमी है, तो कॉन्फिडेंस नहीं है, इसलिए वो थोड़ा सा शर्मा रहा है। अरे पहली बार दूल्हा बन रहा है, दूसरी बार थोड़ी बन रहा है, है ना। तो ये था पूरा का पूरा सेंटेंस इंप्रूवमेंट। हालाँकि होता सेंटेंस इंप्रूवमेंट कम है, लेकिन इसमें हम ग्रामर ज़्यादा सीख लेते हैं और ऑप्शन ज़्यादा छांटते हैं कि कौन नहीं होगा, तब ज़्यादा सीखते हैं ग्रामर, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं सेशन ठीक लगा होगा, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।